Hello student, welcome back to Pragati classes. तो आज की इस वीडियो में करेंगे Class 9 Economics का chapter number 1, that is The Story of Village Palampur, Palampur गांव की कहानी। ये आपके अर्थशास्त्र का पहला चैप्टर है और इसमें से हम वो सभी क्वेश्चन दोनों ही लैंग्वेज में, इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में कवर किया है ताकि दोनों ही स्टूडेंट्स इसे आसानी से देख सकें। और अगर आपने इस चैप्टर को पहले से पढ़ा हुआ है तो क्वेश्चन का आंसर मुझसे पहले देने की कोशिश करनी है, फाइनल स्कोर कमेंट बॉक्स में लिखना है। तो स्टार्ट कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। Palampur resembles a village of the western part of the state of. Palampur किस राज्य के पश्चिमी भाग के एक गांव जैसा दिखाई देता है? पालमपुर वैसे तो एक इमेजिनरी गांव को उठाया गया है जिसको कि इस चैप्टर में, अ, अ, इन्होंने दिखाया है। और इकोनॉमिक्स का जो है ना, आप इस तरीके से कह सकते हो कि स्टूडेंट को बेसिक नॉलेज दिया है इस गांव के थ्रू। ओके, तो पालमपुर जो ये गांव है वो किस राज्य के पश्चिमी भाग के एक गांव जैसा दिखाई देता है? तो वो दिखाई देता है उत्तर प्रदेश के पश्चिमी भाग में एक गांव है, उसी की तरीके से जो है पालमपुर हमें इस स्टोरी में दिखता है। तो फर्स्ट क्वेश्चन का डी ऑप्शन हो गया करेक्ट। नेक्स्ट है during the rainy season farmers in Palampur grow. बरसात के मौसम में पालमपुर में किसान कौन से फसल उगाते हैं? ठीक है ना, तो पालमपुर ये जो पूरा जो लेसन है वो पालमपुर गांव के ही ऊपर बेस्ड है। मतलब एक गांव है जहां की इकोनॉमी को इन लोगों ने अच्छी तरीके से डिनोट किया है ताकि स्टूडेंट को जो है ना इकोनॉमिक्स का बेसिक अच्छी तरीके से पता चले, क्योंकि नाइन्थ में आप फर्स्ट टाइम इकोनॉमिक्स पढ़ते हो। ओके, तो बारिश के मौसम में, रेनी सीजन में जो है ना पालमपुर के लोग ज्वार और बाजरा की, की जो फसल है वो उगाते हैं। ठीक है, तो सेकंड का बी ऑप्शन हो गया करेक्ट। नेक्स्ट है ड्यूरिंग द विंटर सीजन, सर्दी के मौसम में पालमपुर में किसान जो है कौन सी फसल उगाते हैं? अभी हमसे पूछा था बरसात के मौसम में, तो अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा हुआ है कि विंटर सीजन में उन लोग कौन से फसल उगाते हैं, तो वो उगाते हैं वीट यानी कि गेहूं। नेक्स्ट है all farmers in Palampur grow which of the following crop as third crop. Palampur के सभी किसान निम्नलिखित में से किस फसल को तीसरी फसल के रूप में उगाते हैं? तो पालमपुर के किसान एक तो खरीफ फसल, रबी फसल के रूप में उगा ही लिया, लेकिन बीच में जो टाइम होता है उसमें वो तीसरी फसल भी उगा लेते हैं। तो उस तीसरी फसल का नाम हमसे पूछा हुआ है, तो उस फसल का नाम क्या है? पोटैटो यानी कि आलू। नेक्स्ट है to grow more than one crop in a piece of land during the year is known as. एक वर्ष के दौरान भूमि के एक टुकड़े में एक से अधिक फसल उगाने को क्या बोला जाता है? ठीक है ना, एक वर्ष के दौरान एक भूमि में अगर आप एक से ज़्यादा फसल उगाते हो तो उसको बोला जाता है मल्टीपल क्रॉपिंग यानी कि बहुफसली खेती। नेक्स्ट है the green revolution in late nineteen sixties introduce the Indian farmers to the cultivation of. 1960 के दशक के अंत में हरित क्रांति ने भारतीय किसान को किसकी खेती से परिचित कराया? तो 1960 के दशक में जब हमारे इंडिया में, अ, इस बात पे चल रही थी कि हमारे देश को आत्मनिर्भर बनना होगा, तो इन्होंने जो है हरित क्रांति लेकर आए, जिसमें एच वाई वी।
अच्छी क्वालिटी के बीज, अच्छी सिंचाई प्रणाली और फर्टिलाइजर्स, इन सबको यूज़ करके जो है प्रोडक्टिविटी बढ़ाने पे बात आई थी और उसमें सबसे ज़्यादा फोकस किया गया था कि गेहूं और चावल के प्रोडक्शन बढ़ाने के ऊपर। तो सिक्स क्वेश्चन का बी ऑप्शन हो गया करेक्ट। नेक्स्ट है the concept of white revolution is associated with, श्वेत क्रांति की अवधारणा किसके साथ जुड़ी हुई है? अभी हमने क्या पढ़ा, हरित क्रांति। हरित क्रांति की अवधारणा वो किससे एसोसिएट करता है? फूड क्रॉप से, खाद्य फसलों और उसमें से भी स्पेशल गेहूं और चावल। अब बात आई है व्हाइट रिवोल्यूशन यानी कि श्वेत क्रांति। श्वेत क्रांति किससे जुड़ी है? तो मिल्क प्रोडक्शन। फिर एक जो है बाद में एक और क्रांति आई व्हाइट रिवोल्यूशन, जिसमें इस बात पे फोकस किया गया कि कंट्री में जो है मिल्क का प्रोडक्शन ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाया जाए। तो सेवेंथ क्वेश्चन का बी ऑप्शन हो गया करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है which sector includes agriculture and animal husbandry, किस क्षेत्र में कृषि और पशुपालन शामिल है? तो हमारे अर्थव्यवस्था में मेनली तीन क्षेत्र हैं, प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीयक क्षेत्र, तृतीयक क्षेत्र। Primary sector, secondary sector and tertiary sector. Primary sector जो है वो उसको एग्रीकल्चर सेक्टर के नाम से भी जाना जाता है। तो यहीं से हमें पता चल गया कि कौन सा वाला क्षेत्र में कृषि और पशुपालन शामिल है, तो वो प्राथमिक क्षेत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन है scope of farming activities limited in Palampur due to. Palampur में कृषि की जो गतिविधियां हैं उसका दायरा बहुत सीमित है, उसके पीछे का क्या कारण है? ठीक है ना, उसके पीछे का कारण है फिक्स्ड अमाउंट ऑफ लैंड, यानी कि भूमि की निश्चित मात्रा, जिसकी वजह से वो कृषि गतिविधियां जो है एक का उसका उनका दायरा सीमित है। ओके, नाइन्थ का ए ऑप्शन हो गया करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है where do most of the small farmer borrow money to arrange for the capital in Palampur. Palampur में पूंजी की व्यवस्था करने के लिए अधिकांश छोटे गांव, छोटे किसान पैसे कहाँ से उधार लेते हैं? मतलब पालमपुर को दिखाते हुए ना इन्होंने पूरे गांव की इकोनॉमी की दिखाई की बात की है कि हमारे देश में जैसी कंडीशन पालमपुर की है वैसे ही हमारे देश में जो और गांव है वहाँ की भी कंडीशन है। तो पालमपुर के जो किसान हैं वो उनके उनको जब पैसों की ज़रूरत पड़ती है तो वो कहाँ से उधार लेते हैं, ठीक है ना, तो वो कहाँ से उधार लेते हैं? अब, अब, अब जो छोटे किसान हैं उनको बैंक वाले भी उधार नहीं देते, वो इतने पढ़े लिखे होते नहीं कि कोऑपरेटिव सोसाइटीज एंड ऑल ये क्रिएट करें, दोस्त और रिश्तेदार तो भैया देंगे नहीं, तो जिस वजह से वो क्या करते हैं, गांव के साहूकार यानी कि विलेज मनी लैंडर से वो उधार लेते हैं, बोरो करते हैं। तो टेंथ का सी ऑप्शन हो गया करेक्ट। नेक्स्ट है who is a person who puts together land, labour and capital. भूमि, श्रम और पूंजी को एक साथ प्रयोग करने वाला व्यक्ति क्या कहलाता है? एक ऐसा इंसान जो क्या करे, जमीन को, लेबर को, कैपिटल, कैपिटल यानी पूंजी, जो बिजनेस को स्टार्ट करने से पहले जितने पैसे की जरूरत पड़ती है, जितना पैसा लगाते हैं उसी को कैपिटल बोला जाता है। जमीन और लेबर जो उस पर काम करेगा, इन सबको जो यूज करके जो बिजनेस क्रिएट कर दिया उसी को क्या बोलते हैं, एंटरप्रेन्योर यानी कि हिंदी में उद्यमी बोला जाता है। ठीक है, तो आपका इलेवेंथ क्वेश्चन का बी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is not a factor of production. निम्नलिखित में से कौन उत्पादन का कारक नहीं है? अब उत्पादन करने के लिए ना हमें ज़रूरी है कि हमारे पास कोई ज़मीन हो, ठीक है ना, उसके बाद कैपिटल हो, उसके बाद श्रम हो, ठीक है ना। ये तीन चीज़ें जो है उत्पादन का मेन कारक हैं, ठीक है ना।
Labour, capital and land are the basic factor of production, लेकिन उत्पादन का कारक कौन सा नहीं है? ट्रेड जो है उसका कारक नहीं है, वो तो बाद की बात आती है जब प्रोडक्शन हो जाता है तो सेलिंग के टाइम पे इसका काम है, ठीक है। तो ट्वेल्थ का डी ऑप्शन हो गया करेक्ट। नेक्स्ट है which is the most abundant factor of production in India. Bharat में उत्पादन का सबसे प्रचुर कारक कौन सा है? अभी हमने पढ़ा कि फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन क्या है, लैंड है, कैपिटल है, लेबर है, लेकिन भारत में कौन सा ऐसा फैक्टर है जो कि बहुत ज़्यादा मौजूद है, ठीक है ना। तो भारत में इतनी ज़्यादा जनसंख्या है जिस वजह से हमारे यहाँ क्या बहुत ज़्यादा मौजूद है, क्या लेबर यानी कि श्रम। इवन इतना है कि लोग बेरोजगार हैं, लोगों को काम ही नहीं मिलता है, ठीक है। तो थर्टीन क्वेश्चन का सी ऑप्शन हो गया करेक्ट। नेक्स्ट है consumption of chemical fertiliser is highest in which state of India. रासायनिक उर्वरकों की खपत भारत के किस राज्य में सबसे अधिक है? मतलब कौन से ऐसे राज्य के किसान हैं जो कि सबसे ज़्यादा केमिकल फर्टिलाइजर्स का प्रयोग करते हैं और उसके थ्रू खेती करते हैं, तो वो राज्य है पंजाब। और वैसे और यही एक रीज़न है। और इसके अलावा भी मतलब हरित क्रांति को सबसे ज़्यादा अच्छे से इम्प्लीमेंट भी हरियाणा और पंजाब के लोगों ने किया था, जिसके बाद वहाँ पर गेहूँ और चावल की पैदावार बहुत तेज़ी से बढ़ी थी। और यही वो राज्य जो कि रासायनिक उर्वरकों की सबसे ज़्यादा जो है खपत करता है, उसको यूज़ करता है, ठीक है। तो फोर्टीन का आपका सी ऑप्शन हो गया करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है high yielding variety seeds are developed in. उच्च उपज देने वाली किस्म की बीजों का विकास किसमें किया जाता है? हाई यील्डिंग वैरायटी जो सीड्स हैं वो खेत में एकदम से नहीं आते, उसका विकास करना पड़ता है और कहाँ पर होता है वो रिसर्च इंस्टीट्यूट में होता है। और फिर इन बीजों को अगर खेत में लगाए जाते हैं तो उसका जो, उससे जो उपज होती है वो दुगनी तिगुनी जितना भी मतलब उसमें क्वालिटी होगा उसी के अकॉर्डिंग उसमें होता है। तो इसका विकास कभी भी खेतों में या फैक्ट्रीज में या फिर कृषक भारती कोऑपरेटिव्स में नहीं, बल्कि रिसर्च इंस्टीट्यूट यानी कि अनुसंधान संस्थान में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is a modern farming method. निम्नलिखित में से कौन एक आधुनिक कृषि पद्धति है? तो आधुनिक कृषि पद्धति की यहाँ पर बात हो रही है तो जो एच why we seed यानी कि अच्छी क्वालिटी के जो बीजों का प्रयोग हो रहा है, इसके अलावा रासायनिक उर्वरकों के प्रयोग, ये दोनों जो एग्जाम्पल है वो मॉडर्न फार्मिंग मेथड के हैं। मल्टीपल क्रॉपिंग तो बहुत सालों से चलती आ रही है, लेकिन ये दोनों क्या है आपके, ये है मॉडर्न फार्मिंग मेथड, तो जिस वजह से both B and C D option हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है which one of the following is not an effect of modern farming. निम्नलिखित में से कौन सा एक आधुनिक कृषि का प्रभाव नहीं है? मॉडर्न फार्मिंग करने की वजह से इनमें से कौन सा इफेक्ट नहीं होता है, ठीक है। तो बात आई है मॉडर्न फार्मिंग की, जिसमें हम अच्छी क्वालिटी के बीज यूज़ कर रहे हैं, साथ में यूज़ कर रहे हैं केमिकल और फर्टिलाइजर्स, ठीक है, और साथ में इरिगेशन की अच्छी फैसिलिटीज़ भी यूज़ कर रहे हैं। तो इनकी वजह से जो है ना होता है सॉइल डिग्रेडेशन, मृदा का क्षरण होता है, डिफॉरेस्टेशन होता है, वनों की कटाई करते हैं, उसके बाद वहाँ पर भी खेती की जाती है, भूजल में भी कमी आती है, लेकिन उसकी वजह से वाटर पोल्यूशन नहीं होता है, ठीक है। तो 17 का डी ऑप्शन करेक्ट होगा, क्योंकि हमसे यही पूछा होता कि कौन सा प्रभाव नहीं होता है, तो ये तीनों प्रभाव देखने को मिलेंगे।
मॉडर्न फार्मिंग यानी कि आधुनिक कृषि में, लेकिन उससे वाटर पोल्यूशन का कोई इफेक्ट नहीं दिखता हुआ नजर आ रहा है। तो 17 का डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट है which area in India has a low level of irrigation. Bharat के किस क्षेत्र में सिंचाई का स्तर निम्न है, मतलब वहाँ पर पानी जो है थोड़ा कम है और जिस वजह से इरिगेशन सिंचाई बहुत कम हो पाती है, तो वो, वो वाला जो एरिया है उसे बोलते हैं डेक्कन प्लेट्यू यानी कि दक्कन का पठार। अब कोस्टल रीजन है, वहाँ तो पानी रहेगा ही, समुद्री इलाका है, नदी मैदान है, वहाँ पे सारी नदियाँ पास हो रही हैं मेनली, तो वहाँ पे भी मिलेगा। लेकिन जो है दक्कन का पठार वो एक ऐसा एरिया है जहाँ पे लो लेवल ऑफ इरिगेशन होता है। तो 18 का आपका ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following terms is use for measuring the crop produced on given piece of land during a single year. एक वर्ष के दौरान किसी दिए गए भूमि के टुकड़े पर उत्पादित फसल को मापने के लिए कौन से शब्द का प्रयोग किया जाता है? तो एक साल के दौरान किसी भूमि के टुकड़े में जितना भी फसल उत्पादन हुआ उसको उपज बोला जाता है और इंग्लिश में उसे यील्ड बोला जाता है, ठीक है ना। कंफ्यूज नहीं होना है क्योंकि आपको सारे ही ऑप्शंस लगेंगे, बिल्कुल ठीक है, लेकिन उसको यील्ड टर्म दिया जाता है, ठीक है। तो 19 का आपका बी ऑप्शन हो गया correct. What is the source of capital for the large farmer. बड़े किसानों के लिए पूंजी का स्रोत क्या है? छोटे किसानों के लिए तो हमने देख लिया था कि छोटे किसानों जो है अपनी पूंजी के लिए क्या करते हैं, साहूकारों से उधार मांगते हैं। लेकिन जो बड़े किसान होते हैं ना, उनका अच्छा खासा उनके पास खुद का पैसा भी होता है और साथ ही साथ बड़े किसानों को बैंक वाले भी बहुत ही आसानी से लोन ले देते हैं, जिस वजह से बड़े किसानों के लिए पूंजी के स्रोत होते हैं बैंक्स एंड ओन सेविंग। 20 का ए ऑप्शन जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है the standard unit of measuring agriculture land. कृषि भूमि को मा-, मापने की मानक इकाई क्या है? तो कृषि भूमि को मापने की मानक जो इकाई है वो हेक्टेयर है, लेकिन ये तीनों इकाइयों में भी मापा जाता है। स्पेशली बीघा और गिनी जो है ना, ये पालमपुर के गांव में भी इस ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि बीघा और गिनी जो है ना क्या है। तो पालमपुर में जमीन को जो है नापने का काम बीघा और गिनी से ही होता है। कई सारे जो रूरल, रूरल एरिया है वहाँ पर अभी भी बीघा और गिनी से नापा जाता है, लेकिन इसका जो अगर आपसे पूछेंगे स्टैंडर्ड यूनिट तो वो हेक्टेयर है। नेक्स्ट है Palampur has fairly well developed system of. Palampur में इनमें से कौन सी प्रणाली अच्छी तरीके से विकसित है? तो पालमपुर का जो गांव है ना, वहाँ की रोड्स, वहाँ का ट्रांसपोर्ट सिस्टम, इरिगेशन सिस्टम सारे के सारे ही बहुत अच्छी तरीके से डेवलप हैं, जिस वजह से हमारा all of the correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट है tools, machines and buildings can be use to production over many years are called. उपकरण, मशीनें और भवनों का उपयोग कई वर्षों के उत्पादन के लिए किया जाता है, उसे क्या कहते हैं, ठीक है ना। तो उसे किस टाइप का कैपिटल या फिर किस टाइप का पूंजी बोला जाएंगे? तो मतलब कोई भी ऐसा सामान जिसको हम कई सालों तक यूज़ कर रहे हैं, प्रोडक्शन जो हम कर रहे हैं तो कई सालों तक जब हम उसका यूज़ करते हैं ना, तो उस टाइप के कैपिटल को बोला जाता है फिक्स्ड कैपिटल। जबकि वर्किंग कैपिटल क्या है कि आप एक साल के अंदर अंदर ही उसको यूज़ करोगे फिर खत्म हो जाएगा, ठीक है ना, फिर अगले साल नया यूज़ करेंगे, तो वो फिक्स वो होता है वर्किंग कैपिटल। लेकिन जिसका प्रयोग हम एक बार हमने खरीद लिया उसको कई बार यूज़ करेंगे वो होता है फिक्स्ड कैपिटल। तो 23 का सी ऑप्शन हो गया करेक्ट। नेक्स्ट है raw materials and money in hand are called. कच्चा माल और पास की नकद रकम जो खुद के पास कैश इन हैंड होता है उसके अलावा रॉ मटेरियल्स, कच्चे माल होते हैं जिसको यूज़ करके हम प्रोडक्शन करते हैं, तो वो क्या कहलाता है, तो उसी को बोलते हैं वर्किंग कैपिटल। तो 24 का बी ऑप्शन हो गया करेक्ट। और अब जो है इस वाले चैप्टर का last question, people of Palampur sell milk in the nearby large village named. Palampur के लोग पास के किस बड़े गांव में दूध बेचते हैं? तो पालमपुर के लोग जो है जहाँ वो वहाँ पर जितना भी दूध का प्रोडक्शन होता है वो सारा का सारा जो है पास का एक गांव है रायगंज, वहाँ पर जो है वो अपने दूध बेचने का काम करते हैं। तो गाइस मतलब देख के थोड़ा सा अजीब भी लग रहा होगा कि इस टाइप के भी क्वेश्चंस आते हैं क्या, लेकिन आपके इकोनॉमिक्स का फर्स्ट चैप्टर में ये पूरे गाँव की ही स्टोरी है, तो डेफिनेटली जब क्वेश्चन आएगा तो पालमपुर के गाँव में से ही आएगा। तो जो है डेफिनेटली आपको सारे क्वेश्चंस के आंसर पता होने चाहिए। बाकी वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी क्लिक कर लीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिले। और हाँ, अगर आपने कोई भी चैप्टर आपने मिस किया है तो उसको चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, class 9 social science MCQ super series में आपको सारे ही चैप्टर जो भी सिलेबस में आने हैं सभी उसमें अपडेटेड हैं, तो वहाँ से आप सारी वीडियोस को देख डालिए।